हिंदु धर्म में कुल 16 संसकार बताए गए हैं और इनी में से एक है पाणी ग्रहन संसकार यानी विभा संसकार इसी तरहे हमारे सास्त्रों में विभा के भी कुछ प्रकार बताए गए हैं मनुस्मृति में मनुष्यों के लिए 8 प्रकार के विवाओं को बताये गया है। अर्थात एक मनुस 8 प्रकार से साधिक कर सकता है, विवार अचा सकता है। इन 8 प्रकार के विवाओं में से 3 प्रकार के विवाओं को बिलकुल भी अच्छा नहीं माना जाता। अर्थात ये अ आठ प्रकार के विवाहों में से एक विवा, गंधर विवा के बारे में संपून जानकारी, नमस्कार, मेरा नाम बियल सनोटिया है और आप देख रहे हैं बियल ग्यान, वीडियो में आगे बढ़ें, उससे पहले यदि आपने हमारे इस चैनल बियल ग्यान को अभी तक भी सस सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ यदि वीडियो और वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आए, तो वीडियो को लाइक और जादा से जादा शेयर भी कीजी, विवाह के कुल आठ प्रकारों में से गंधर विवा पांचवी नमबर पर आता है, मनुस्मृती के अन गंधर विवा की संग्याद धी गई है, अर्थात लड़का एवं लड़की के परिवार वालों की सेमती के बिना एवं बिना किसी रीती रिवाज के आपस में साधी कर लेना ही गंधर विवा कहलाता है, इस विवा में लड़का और लड़की एक दूसरे को पसंद कर लेते ह और प्रेम में पढ़कर संबंद स्थापित कर लेते हैं तब इसे ही गंधर विवा कहा जाता है गंधर विवा को हम वर्तमान परिपेश में प्रेम विवा यानि लव मेरिज या लिव इन रिलेशन भी कह सकते हैं गंधर विवा के अनुसार यदि एक पुरुस वा कन्या, एक दूसरे से प्रेम करते हैं, फिर चाहे वा ब्रह्म विवा के नियमों के विरुद भी क्यों न हो, तब भी उनका विवा मान्य होगा, अर्थात एक पुरुस, कन्या के अलग वर्ण, जाती, समुदाय से ना होते और धर्म के अनुसार वा विवा मान्य भी होगा, उसे कोई जुटला नहीं सकता, गंधर विवा में वर्वदू की जाती, वर्ण, कुल, रंग, रूप, पद, प्रितिष्टा, धन, परिवार, कुंडली, रासी, इत्यादी कुछ भी नहीं देखा जाता, इसमें केवल कन्य वा पुरुस का आपसी प्रेम वा आत्माओं का मिलन आवसक होता है, हाला कि गंधर विवा के भी कुछ नियमते किये गए हैं, जैसे कि कन्या वा पुरुस दोनों अपने भ्रमचर आश्रम की आयू से निकल कर, ग्रस्त आश्रम की आयू में प्रवेश कर चुके हों, अर्थ इसी प्रिकार का धोका ना किया गया हो, दोनों ने एक दूसरे को अपना असली परिचे दिया हो, वा ऐसी कोई बात ना चिपाई हो, जो विवा के बाद जीवन पर प्रवाव डाल सके, और यदि इन सभी नियमों का पालन करते हुए, कन्यावा पुरुस ये चाहते हैं, कि वे आपस में विवा कर लें, लेकिन इसके लिए उनके घरवाले तैयार ना भी हो, तो भी वे गंधर विवा कर सकते हैं, इसके लिए उन्हें किसी मंदिर या धार में किस्थल पर जाकर अगनी को साक्षी मान कर विवा करना होता है, इसमें वे अगनी के फेरे लेते हैं, व जब कन्यावा पुरुस गंधर विवा कर लें, तब वे अपने परिवार के समक्ष आ सकते हैं, वे उन्हें अपने विवा की सूच न दे सकते हैं, समाज में कोई भी, चाए वा उनका रिष्तेदार हो, मित्र हो, या जानने वाला हो, कोई भी उनके विवा को जुटला नहीं स य्योंकि धर्म उस विवा को मानेता प्रदान करता है। भारत के इतियास में भी कई गंधर विवा हुए हैं। जिन में सर्वशेट्ष उधारण, राजा दुस्यंत वा सकुंत्ला के विवा को दिया जा सकता है। दोनों का विवा की श्रेनी में ही आता है जिसमें दोनों के परिवारों की इसमें सेहमती नहीं थी पिर भी दोनों ने प्रेम शरूब एक दूसरे से विवा किया वा भरत नामक 37 साली समराट का जन्म भी हुआ तो दोस्तों ये वो गंधर विवा से सम्दित जानकारी इस भी कर दीजिए